Bihar Anm 10709 भर्ती लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों, कैसे आप सभी? उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे और Bihar anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया का इंतजार कर रहे होंगे कि कितनी जल्दी Bihar anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू की जाए। हम लगातार आपको Bihar anm 10709 भर्ती संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट आपको दे रहे हैं। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको Bihar anm 10709 भर्ती संबंधित कुछ लेटेस्ट अपडेट लेकर आए हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से आपको काउंसलिंग प्रक्रिया 2023 से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट मिलने वाली है। काउंसलिंग प्रक्रिया की जो डेट है वो कब तक शुरू की जाएगी और काउंसलिंग का फर्स्ट राउंड कब तक शुरू किया जाएगा। तो दोस्तों, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको संपूर्ण जानकारी मिल पाएगी, क्योंकि आज का यह वीडियो Bihar anm 10709 भर्ती संबंधित महत्वपूर्ण होने वाला है। दोस्तों, जैसा आप सभी अभ्यर्थियों को मालूम है कि बिहार में कैबिनेट की मीटिंग हो चुकी है और कैबिनेट की मीटिंग में बहुत बड़ा फैसला लिया गया है। सबसे पहले बात करें Bihar anm 10709 भर्ती की प्रक्रिया के विषय में। कैबिनेट के जो मीटिंग शुरू की गई थी उसमें Bihar anm 10709 भर्ती से संबंधित कुछ निर्देश जारी किया गया था और काउंसलिंग प्रक्रिया के संबंधित कुछ खास निर्देश आयोग के माध्यम से जारी किया गया है। Bihar anm 10709 भर्ती में अब जो नई वैकेंसी आएगी उसके लिए क्या नया निर्देश जारी किया गया है और काउंसलिंग कब तक शुरू की जाएगी, आज इस वीडियो के माध्यम से आपके इन्हीं सवालों के जवाब मिलेंगे। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करें Bihar anm 10709 भर्ती जो शुरू होगी वो कब तक शुरू होगी और काउंसलिंग कब तक शुरू की जाएगी। तो दोस्तों, Bihar anm 10709 भर्ती प्रक्रिया जो होगी वो हर हाल में अब जुलाई तक पूरी कर लिया जाएगा। बिहार में कैबिनेट की मीटिंग में यह प्रस्ताव मंजूर किया गया है कि Bihar anm 10709 भर्ती को जल्द से जल्द पूरा किया जाए और सभी अधिकारी इसकी समीक्षा करें। मतलब दोस्तों, अब स्वाभाविक Bihar anm 10709 भर्ती की जो काउंसलिंग प्रक्रिया है अब केवल एक से डेढ़ महीने का ही समय बचा है और काउंसलिंग प्रक्रिया एक से डेढ़ महीने के अंदर हर हाल में पूरी कर ली जाएगी और काउंसलिंग प्रक्रिया होने के बाद सभी अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग लेटर दे दिया जाएगा। मतलब दोस्तों, बिहार में कैबिनेट की जो मीटिंग हुई थी उसमें मीटिंग में एक बड़ा प्रस्ताव लिया गया है कि अब बिहार में जितनी भी नई वैकेंसी आएंगी वो मेरिट के आधार पर नहीं होंगी, केवल लिखित परीक्षा के आधार पर होगी। तो एक बात इसमें तय है कि जो नए अभ्यर्थी हैं जिनकी मेरिट सबसे कम है उनके लिए बहुत बड़ा ऑफर मिलने वाला है और जो ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनकी मेरिट हाई है उनके लिए बहुत बैड न्यूज है। तो दोस्तों, Bihar anm 10709 भर्ती की जो काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू की जाएगी वो लगभग एक अनुमानित डेट अगर बात करें तो 12 जुलाई से लेकर 18 जुलाई के मध्य Bihar anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया का फर्स्ट राउंड शुरू किया जाएगा और काउंसलिंग प्रक्रिया का फर्स्ट राउंड जो शुरू किया जाएगा इसमें में सभी अभ्यर्थियों की काउंसलिंग प्रक्रिया पूरी की जाएगी।
मतलब दोस्तों, अभी भी आपके पास लगभग एक से डेढ़ महीने का समय है। आयोग जल्द ही Bihar anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया के विषय में ऑफिशियल नोटिस जारी करेगा। लेकिन जैसे ही बिहार में कैबिनेट की मीटिंग हुई थी, उस मीटिंग में काउंसलिंग प्रक्रिया को जल्द से जल्द पूरा करने का भी साफ निर्देश दिया गया था और बिहार में फिर से नई वैकेंसी के लिए विज्ञापन निकालने का आदेश दिया गया था। मतलब दोस्तों, Bihar anm 10709 भर्ती की इस, इस भर्ती की प्रक्रिया को जल्द से जल्द पूरा करने का जो निर्देश है वो सीएम नीतीश कुमार के द्वारा जारी किया गया था और आयोग जल्द ही अब एएनएम के जितने भी आ, बिहार में खाली पड़े पद हैं उनका सत्यापन करेगा और उसी सत्यापन के आधार पर एक डाटा तैयार करेगा और डाटा तैयार होने के बाद बिहार में नई वैकेंसी का आवेदन कब शुरू होगा और नई वैकेंसी कब तक निकाली जाएगी, इसके लिए महत्वपूर्ण अपडेट जारी किया जाएगा। लेकिन सबसे पहले आयोग के पास एक कार्य है कि आयोग सबसे पहले Bihar anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया पूरी करेगा और काउंसलिंग प्रक्रिया होने के बाद सभी अभ्यर्थियों को जुलाई तक हर हाल में नियुक्ति पत्र जारी कर देगा। लेकिन एक बात इसमें यह है कि Bihar anm 10709 भर्ती में अगर आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा तो आने वाली वैकेंसी में आपका सिलेक्शन बहुत टफ होगा। मतलब दोस्तों, जो आने वाली वैकेंसी होगी वो केवल मेरिट के आधार पर नहीं होगी, उसमें लिखित परीक्षा के आधार पर होगा और आपको एक परीक्षा देनी होगी। उसी परीक्षा को आप क्वालिफाई करेंगे और तभी कट ऑफ निर्धारित किया जाएगा और उसी कट ऑफ के आधार पर आपकी Bihar anm 10709 भर्ती में ज्वाइनिंग हो पाएगी। लेकिन अगर बात करें Bihar anm 10709 भर्ती की, तो इसमें अगर आपका सिलेक्शन नहीं होगा तो आने वाली वैकेंसी के लिए आप तैयारी कीजिए, उसमें उसमें सिलेक्शन हो जाएगा। तो दोस्तों, Bihar anm 10709 भर्ती की जो काउंसलिंग होगी वो एक से डेढ़ महीने के अंदर हर हाल में शुरू की जाएगी और काउंसलिंग का जो फर्स्ट राउंड शुरू किया जाएगा वो जुलाई में शुरू किया जाएगा। काउंसलिंग का जो फर्स्ट राउंड है वो एक अनुमान लगाया जा रहा है कि काउंसलिंग का जो फर्स्ट राउंड है वो 12 से लेकर 18 जुलाई के मध्य आयोग के द्वारा जारी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, ये थी महत्वपूर्ण जानकारी Bihar anm 10709 भर्ती से संबंधित।